नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। सो एक बहुत ही शानदार डेवलपमेंट सामने आ रही है। यूनियन cabinet के द्वारा upi और रुपए को बूस्ट करने के लिए 2600 करोड़ का एक इंसेंटिव स्कीम है जो कि अब क्लियर कर दिया गया है। आप लोग यहां पे देख पाएंगे, इकोनॉमिक टाइम्स की यह खबर है, आज दोपहर को ही खबर सामने आई है। Cabinet approves promotional incentives worth rupees 2600 crore for RuPay debit cards and low value UPI transactions. और ये वैसे तो अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर है, लेकिन ये एक बहुत ही डेयरिंग स्टेप है जो कि सरकार के द्वारा लिया गया है, because पिछले साल बात हो रही थी कि शायद upi को चार्जेबल बनाया जाएगा, लेकिन उसके एकदम खिलाफ जाते हुए सरकार ने ना केवल इस चीज को इंश्योर किया है कि upi फ्री तो रहने ही वाला है, साथ ही में उसका इस्तेमाल के लिए अब गवर्नमेंट इंसेंटिव भी ऑफर करने वाली है, जिसमें कि उन्होंने 2600 करोड़ का जो एलोकेशन है वो इस साल एफ वाई 22-23 के लिए ही बेसिकली बैंकों के लिए यहां पर किया गया है। तो समझेंगे इंसेंटिव स्ट्रक्चर बेसिकली क्या है, ऑल्सो यहां पे डिस्कस किया जाएगा कि किस तरीके से ये वाली जो डेवलपमेंट है ये रुपे एवं upi के लिए डोमेस्टिकली और ग्लोबली काफी ज्यादा पॉजिटिव साबित हो सकती है। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल राइट, सो जैसा कि मैंने आपको बताया 2600 करोड़ के आसपास का इंसेंटिव स्कीम है जो कि यूनियन cabinet के द्वारा अप्रूव किया गया है फॉर द फाइनेंशियल ईयर 22-23, जिसमें कि मात्र 3 महीने बच चुके हैं। उसी फाइनेंशियल ईयर के लिए इस इंसेंटिव स्कीम को शुरू किया, को अप्रूव किया गया है। और इन्होंने यहां पर यही कहा है that the incentives will be given on the use of RuPay debit cards and the bhim upi की जो एप्लीकेशन है जो कि हम लोग काफी लंबे टाइम से इस्तेमाल कर रहे हैं। नाउ यहां पर बैंकों को ही ये डायरेक्टली इंसेंटिव दिया जाएगा, because अभी तक बैंक्स का ये कहना था कि upi से हम लोग खुश हैं, लेकिन प्रॉब्लम केवल यही है कि upi के चलते ना तो हम लोग कस्टमर को चार्ज कर पाते हैं, ना ही हम लोग मर्चेंट को चार्ज कर पाते हैं। और इसीलिए गवर्नमेंट ने डायरेक्टली बैंकों को यहां पे राहत दी है, कहते हुए that banks would be provided financial incentives for promoting point of sale and e commerce transactions using RuPay debit card and UPI in the current financial year. यानी कि इसी साल बजट के जस्ट पहले ये वाली बड़ी राहत है जो कि सरकार के द्वारा बैंकों को यहां पर दी गई है। और ये एक काफी बड़ा कदम बन जाता है, because upi की अगर आप ट्रांजैक्शंस को देखेंगे तो पिछले साल, मैं अगस्त से अपनी डिस्कशन को शुरू करता हूं, तो अगस्त के महीने में अगर आप देखेंगे तो upi Transactions महीने दर महीने नए नए रिकॉर्ड्स को टच कर रही थी। अगस्त के महीने में हमने छह सौ करोड़ ट्रांजैक्शंस देखी थी जो कि मात्र upi के माध्यम से हुई थी। उसके बाद सितंबर के महीने में हमने 678 करोड़ ट्रांजैक्शंस देखी थी जो कि upi के माध्यम से हुई थी। अक्टूबर के महीने में हमने 700 करोड़ के आंकड़े को क्रॉस किया एंड हमने 730 करोड़ के आसपास ट्रांजैक्शंस देखी थी जो कि केवल upi के माध्यम से हुई थी। और दिसंबर तक पहुंचते पहुंचते फिगर्स जो हैं वो बहुत ज्यादा फिनोमिनल हो चुकी थी। UPI transactions in December hit almost 782 crore के आसपास और अगर आप पूरे साल में देखेंगे तो पूरे साल में केवल upi के चलते 7404 करोड़ के आसपास ट्रांजैक्शंस देखने को मिली और टोटल पैसा जिसका upi के बदले, जिसका upi के तहत बेसिकली हमने ट्रांजैक्शन देखी है वो लगभग 125 लाख करोड़ का था। इसको लेकर पर सेकंड भी यहाँ पे डेटा पेश किया गया है कि upi के चलते एवरी सेकंड अप्रॉक्सीमेटली 2348 ट्रांजैक्शंस थी जो कि हमें देखने को मिली हैं। तो हम लोग मंथ ऑन मंथ बहुत फिनोमिनल ग्रोथ देख रहे थे और अगर ईयर ऑन ईयर की बात करें तो number and value of transactions were up 71% and 55% respectively, यानी कि upi में हमें बहुत ही ज्यादा खतरनाक वाली ग्रोथ देखने को मिल रही थी और सरकार के द्वारा जो यहाँ पे इंसेंटिव्स दिए गए हैं ये डेफिनेटली उस ग्रोथ को अब और ज्यादा पुश करने वाले हैं। चाहें तो वीडियो को पॉज करके इस चार्ट को भी देख सकते हैं किस तरीके से 2021 की शुरुआत से लेकर 2022 के एंड तक हमारा जो ट्रांजैक्शन काउंट है और जो ट्रांजैक्शन वैल्यू है हमें दोनों में ही एक बहुत ही अच्छी बढ़त देखने को मिली है। अच्छा कदम तो है ही, लेकिन एक बहुत ही डेयरिंग स्टेप भी है, बिकॉज एक तरफ जो NPCI, that is the National Payment Corporation of India, जो कि पूरे upi के फ्रेमवर्क को रन करती है, उसने ये भी कहा कि हम लोग यहाँ पे upi के कॉस्ट बर्डन को बेयर नहीं कर पा रहे हैं, हमें इनफैक्ट दिक्कतें आ रही हैं। तो उसके चलते देखा जाए तो सरकार के द्वारा लिया जाने वाला ये कदम जो है ये अपने आप में काफी डेयरिंग कदम भी बन जाता है। अकॉर्डिंग टू मी जो ये कदम लिया गया है this is exactly in line with the agenda of both digital and financial inclusion. जैसा कि सरकार ने अगस्त में इस चीज को डिक्लेयर किया था कि upi एक डिजिटल पब्लिक गुड है with immense convenience for the public and productivity gains for the economy, इसी चीज को ध्यान में रखते हुए बेसिकली इस इंसेंटिव स्ट्रक्चर को आई थिंक सामने लाया गया है। Coming to the topic of RuPay cards, तो रुपे कार्ड्स को भी इंसेंटिवाइज किया जा रहा है, इसका भी हमें बहुत बड़ा फायदा है। वैसे तो रुपे ने ऑलरेडी india में जो मार्केट शेयर है वो रुपे ही डोमिनेट, डोमिनेट करता है, बिकॉज हमने वीजा और मास्टर कार्ड को बहुत साल पहले ही हरा दिया था। 2020 में ही आप लोग देख सकते हैं कि रुपे का जो मार्केट शेयर था वो 60% के आसपास पहुंच चुका था और 2020 तक ही जो रुपे कार्ड्स थे वो पूरे india में 600 मिलियन रुपे डेबिट कार्ड्स को इशू कर दिया गया था। यहां पर आप चार्ट देख सकते हैं 15-16 से के में हमें बहुत फिनोमिनल ग्रोथ देखने को मिली, 16-17 में बहुत खतरनाक ग्रोथ देखने को मिली और 2021-22 बाईस तक पहुंचते पहुंचते हमें अभी भी ग्रोथ देखने को मिल रही है, यानी कि रुपे कार्ड्स अभी भी बढ़ रहे हैं। अभी तक अगर आप देखेंगे तो हमने 700 मिलियन प्लस कार्ड्स को ऑलरेडी इशू कर दिया है बाय द ईयर ऑफ 2022। और यहां पर जो रुपे को बेसिकली हम लोग प्रमोट कर रहे हैं, ये अगेन एक बहुत अच्छी चीज है, बिकॉज कहीं ना कहीं इसका फायदा हमें यही देखने को मिलने वाला है कि हमारी जो रिलायंस है वो बेसिकली वीजा और मास्टर कार्ड जैसी फॉरेन सर्विसेज के ऊपर बेसिकली कम होने वाली है। नाउ इस पूरी चीज का फायदा ऑब्वियसली डोमेस्टिकली तो हमें होने ही वाला है, लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं इसका फायदा हमें ग्लोबली भी होने वाला है, जहां पर दूसरे देशों में आपको वीजा मास्टर कार्ड की एक्सेप्टेंस देखने को मिलती है, क्योंकि रुपए की जो india में सर्कुलेशन है वो इतनी बढ़ जाएगी तो अब इसको बाकी देश भी एक्सेप्ट करने लग जाएंगे। जिसमें कि आप लोग देख सकते हैं अक्टूबर में ही खबर सामने आई थी कि सिंगापुर एंड यूएई ऑलरेडी सामने आ चुके हैं जिन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है that they are now going to accept the RuPay payment mechanism. ये अनाउंसमेंट हमारी वित्त मंत्री श्रीमती nirmala sitharaman जी के द्वारा ही करी गई थी। आप यहां पे देख पाएंगे उन्होंने बताया भी था कि Singapore and UAE have all come forward now to make rupee acceptable in their countries. बल्कि यहां पर भी आप देख पाएंगे एनपीसीआई ने भी कहा था कि क्योंकि रुपे जो है वो इतना ज्यादा पॉपुलर हो चुका है तो हम लोग कम से कम 30 कंट्रीज के साथ बातचीत कर रहे हैं सो दैट वो रुपे कार्ड्स को डायरेक्टली एक्सेप्ट करने लग जाएं। तो ये वाला जो कदम अब लिया गया है ये उस पॉपुलैरिटी को, उस सर्कुलेशन को और भी ज्यादा बढ़ा देगा। इनफैक्ट हमारे लिए कई सारी ऐसी इकोनॉमीज भी ओपन हो जाएंगी जहां पे वीजा और मास्टर कार्ड जैसे कार्ड्स जो हैं वो चलते ही नहीं हैं। उदाहरण के तौर पर जैसे कि रशिया हुआ, जहां पे वीजा और मास्टर कार्ड के द्वारा अपने ऑपरेशंस को सस्पेंड किया गया था, तो ऐसी इकोनॉमीज को, ऐसी जुरिस्डिक्शंस को भी अब हम लोग टैप कर पाएंगे। सो ओवरऑल एक बहुत ही शानदार खबर है india के होम ग्रोन फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी के लिए, जो कि हमने upi और रुपए के माध्यम से देखी, जिसको कि हम लोग अब जल्द ही ग्लोबलाइज होते हुए भी देख पाएंगे। All thanks to the incentives जो कि सरकार यहां पर इन दोनों स्कीम्स के लिए दे रही है। आप लोग क्या सोचते हैं इस पूरी डेवलपमेंट के बारे में, डेफिनेटली बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले साथियों बताना चाहूंगा कि Testbook आपके लिए लाया है SuperCoaching, जिसमें कि सिंगल पैकेज में जीएस, ऑप्शनल और सीसैट के कोर्सेज आपको मिलते हैं, वो भी मात्र तीस हजार रुपए में अगर आप लोग मेरा कोड Anirudh यूज करते हैं। इसमें आपको कई सारे कोर्सेज के साथ साथ मेरे द्वारा बनाया हुआ साइंस एंड टेक का कोर्स भी अवेलेबल करवाया जाएगा। Thank you so much for listening, stay tuned.